आपको क्या पसंद है बाजार में, कुछ पोजिशनल या फिर फंडामेंटली जो स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स दिख रहे हैं बजट के लिहाज से, या फिर उसके और आगे की अगर आप रणनीति दे पाएं, एक या दो स्टॉक जो आपको पसंद हो।
जी, तो अगर हम बजट के लिहाज से बात करें तो Coal India में एक स्टॉक रिकमेंड करना चाहूंगी। हम देख रहे हैं इंडिया में काफी अनप्रेसिडेंटेड हीट वेव हमें देखने मिल रहा है, जहां peak power demand almost 250 gigawatt touch कर गया है। तो जहां एक कंजम जहां पे एक हमें हीट वेव के कारण जो डिमांड बढ़ती हुई दिख रही है, वहीं साथ ही साथ काफी नए पावर यूजर्स भी आ गए हैं, इंडस्ट्रियल डिमांड काफी हाई है, साथ ही साथ जो नए जो डेटा सेंटर्स, ईवीज यहाँ से रिक्वायरमेंट आ रही है, तो आगे जाके भी कई सालों तक पावर डिमांड बहुत स्ट्रांग रहने वाला है। हम at least six to seven percent growth anticipate कर रहे हैं every year for next at least five years. तो अब थर्मल पावर की रिक्वायरमेंट तो फिर डेफिनेटली रहनी है, because renewable energy दो गवर्नमेंट काफी स्ट्रांगली पुश कर रही है, बट वो कैपेसिटी ऐड होने में टाइम लगेगी। तो थर्मल पावर डिमांड काफी स्ट्रांगली रहेगा and thermal power almost 80% power demand meet करता है। उसमें Coal India 90% कोल सप्लाई करती है थर्मल पावर रिक्वायरमेंट के लिए। तो Coal India एक स्टॉक है जो कि हम लंबे स्तर से लंबे स्तर के लिए अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं। और इसमें अगर हम मीडियम टर्म की बात करें तो हमारा लक्ष्य रफली 550 बनता है, जो कि आपको एक यहाँ से डिसेंट 10-15% का अपसाइड दे देता है। दूसरी स्टॉक मैं पीआई इंडस्ट्रीज पुश करूंगी। एग्रोकेमिकल स्पेस काफी एक्शन में है, जैसे कि हमने पहले भी बात किया है, जीएसटी रिमूव होने का बात हो रहा है, वहीं बजट में काफी सब्सिडीज अनाउंस हो सकती है, प्लस रूरल को काफी पुश दिया जाएगा बजट में, तो उस एंगल से भी पीआई इंडस्ट्रीज फोकस में रह सकती है। कंपनी के ऑर्डर बुक काफी स्ट्रांग है और इन्होंने कई न्यू प्रोडक्ट्स लॉन्च किए एफ वाई ट्वेंटी फोर में, जिसके बेनिफिट हमें इस साल दिखाई देंगे। और रिसेंटली कंपनी ने फार्मा एपीआई और सीडीएमओ सेगमेंट्स में एंट्री किया था, जो कि एक काफी अच्छा ग्रोथ ड्राइवर कंपनी के लिए प्रूव हो सकता है in in the coming future. तो पीआई इंडस्ट्रीज जहां स्पेशलिटी केमिकल स्पेस से बेनिफिट डेफिनेटली करेगी करेगी, एट द सेम टाइम वो फार्मा सेक्टर में भी एंटर कर रही है अपनी कॉम्पिटेंसीज को लेवरेज करके। तो ये दोनों ही सेगमेंट से इनके ग्रोथ काफी स्ट्रांग रहेंगे और एक्सपोर्ट मार्केट भी अब काफी सपोर्टिव टर्नआउट हो रहा है, तो इसे हम रख सकते हैं एक लंबे नजरिए के लिए और इसमें हमारा लक्ष्य बनता है 4300 का।
ठीक है, 4300 का लक्ष्य पीआई इंडस्ट्रीज के लिए। और दूसरा शेयर है coal India. Coal India में भी हमने देखा है कि पीएसयू होने के बावजूद पहले इस पर एक टैग लगा हुआ था कि स्लो मूवर है, चलता नहीं है, हालांकि डिविडेंड यील्ड भी इसकी है, लेकिन इस साल की कहानी थोड़ी सी अलग रही है Coal India की और बेहतरीन तेजी हमने Coal India के शेयर में भी देखी है। तो ये दो शेयर आप स्नेहा जी की सलाह के आधार पर अपने पोर्टफोलियो में ज़रूर रखिए, पीआई इंडस्ट्रीज की और Coal India को। लेकिन आज हम देख रहे हैं कि इंश्योरेंस में खास तौर से जो जनरल इंश्योरेंस वाली कंपनियां हैं वहां पर तेजी हो रही है। और न्यू इंडिया इंश्योरेंस चार पाँच परसेंट ऊपर है, जीआईसी आरई करीब सात साढ़े सात परसेंट ऊपर।